patna. आज हम बिहार के एक ऐसे स्कूल के बारे में बात करने वाले हैं जिसका एडमिशन चार्ज मात्र पैंसठ सौ रुपये है। भी बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल है और वो पटना के टॉप ट्वेंटी स्कूल्स में से एक स्कूल में आता है। इसकी बात की जाए तो रिजल्ट्स इस स्कूल का 2021, 2022, 2023 में 99.4% का ऑन एन एवरेज इस विद्यालय का रिजल्ट है। क्लास टेंथ बोर्ड की हम बात कर रहे हैं। आइए इस वीडियो में देखा जाए क्या क्या हम लोग जानने वाले हैं। First of all we are talking about the address of the school. Second one is the fee, इस विद्यालय का फी क्या है sir. Third one is the admission date, किस डेट में एडमिशन होता है इस विद्यालय में। Fourth one is the facilities, number of TGT teachers, number of the PGT teachers and सबसे इंपॉर्टेंट जो कि टीचर्स या हमारे पेरेंट्स हमेशा चेकआउट करते रहते हैं, सर फैसिलिटीज़ क्या प्रोवाइड कराता है, number of the washroom for the boys and the girls. बहुत सारे पेरेंट्स ये प्रश्न पूछ नहीं पाते हैं, but they are searching and they are asking through the email, through the WhatsApps, पूरी फैसिलिटीज़ क्या प्रोवाइड करा रहा है विद्यालय। आइए पूरा का पूरा माइक्रो डिटेल देख ले। लेट्स
आज school that the school name is Baldwin Academy. Baldwin Academy पहले हम बात कर लेते हैं इस स्कूल का एड्रेस जो कि यहाँ पे दिख रहा है, आप देख सकते हैं धवलपुरा साउथ बेगमपुर बाईपास थाना पटना में ये विद्यालय है। बहुत ही अच्छा है, टॉप रैंक में आ रहा है। अभी पूरा डिटेल बात करने वाले हैं फी स्ट्रक्चर्स का, वीडियो का पार्ट नहीं छोड़िएगा। हाँ, each and every micro detailing is given there. Admission fee क्या है सर? एडमिशन फ़ी क्लास वन और थ्री का मात्र पैंसठ सौ रुपये है। उसके बाद फोर और फाइव की बात की जाए तो सात हज़ार एडमिशन चार्ज है। सिक्स और एट की बात की जाए तो सात हज़ार पाँच सौ रुपये। नाइन और टेन की बात की जाए तो आठ हज़ार पाँच सौ और इलेवन ट्वेल्थ में अगर कोई बच्चा नामांकन लेता है तो ये चीज़ें सात हज़ार है। अब बात है कि सर क्या इस साल भी ये रहने वाला है? क्योंकि ये 2023 और 24 का फीस स्ट्रक्चर है, बढ़ोतरी भी होगा अनुमानतः। कोई विद्यालय हज़ार या दो हज़ार या तीन हज़ार मैक्सिमम, उससे ज़्यादा फ़ी बढ़ाता नहीं है। तो अनुमानतः ये फीस इससे ज़्यादा नहीं होगा, हज़ार दो हज़ार का अंतर हो सकता है। ट्यूशन फीस की अगर बात की जाए तो ट्यूशन फीस इस स्कूल का क्लास वन और क्लास थ्री का थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ है, यानी इकतीस सौ रुपये फ़ी है वन क्लास से लेके क्लास थ्री क्लास तक। फोर और फाइव की बात की जाए तो बत्तीस सौ रुपये यहाँ पर फ़ी है। सिक्स से लेकर एट की बात की जाए तो तीन हज़ार तीन सौ पचास रुपये फ़ी रखा गया है। नाइन और टेन की बात की जाए तो तीन हज़ार सात सौ रुपये रखे गए हैं और इलेवन ट्वेल्थ की बात की जाए तो चार हज़ार चार सौ रुपये है। टर्म फीस जो है जो चार हज़ार रुपये है क्लास वन से लेकर फोर, और ये चीज़ें सिक्स और एट में बढ़ जाती हैं, चार हज़ार पाँच सौ हो जाती हैं, नाइन टेन में पाँच हज़ार हो जाती हैं और इलेवन ट्वेल्थ में पाँच हज़ार हो जाती हैं। एस्टेब्लिशमेंट चार्ज जो है यहाँ पर वो चार हज़ार है वन और थ्री क्लास का।
क्लास फोर और क्लास फाइव का भी चार हज़ार रुपये है। क्लास सिक्स और क्लास एट का चार हज़ार पाँच सौ रुपये है। नाइन टेन का अगर बात किया जाए एस्टेब्लिशमेंट चार्ज का वो पाँच हज़ार रुपये है और इलेवन ट्वेल्थ की बात की जाए तो वो भी पाँच हज़ार। डेवलपमेंट चार्ज ईयरली लगता है यहाँ पर। वन क्लास से लेकर थ्री क्लास का डेवलपमेंट चार्ज चार हज़ार पाँच सौ यानी पैंतालीस सौ रुपये आपको ईयरली डेवलपमेंट चार्ज विद्यालय को देना होगा। अगर आप क्लास फोर और क्लास फाइव में पढ़ते हैं आपका बच्चा या पढ़ाने वाले हैं आप तो पाँच हज़ार रुपये और सिक्स से लेकर एट तक नामांकन लेना चाहते हैं तो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। नाइन और टेन में नामांकन लेना चाहते हैं या चाहती हैं तो सात हज़ार रुपये देना होगा डेवलपमेंट चार्ज पे। और इलेवन ट्वेल्थ की बात की जाए तो पाँच हज़ार रुपये है। लाइब्रेरी चार्ज क्लास वन और थ्री का नहीं लगता है, फोर फाइव का भी नहीं लगता है। सिक्स से लेकर एट वाले बच्चों का कोई चार्जेस, लाइब्रेरी चार्जेस और लाइब्रेरी चार्जेस कुछ नहीं है। नाइन टेन वाले बच्चे का फाइव हंड्रेड रुपीज़ ईयरली होगा और लाइब्रेरी चार्ज जो है, प्रायोगिक चार्ज जो भी बच्चे लैब में जाकर एक्सपेरिमेंट्स करते हैं उन पे पाँच सौ और पाँच सौ रुपये है। और इलेवन ट्वेल्थ की बात की जाए तो वह भी फाइव हंड्रेड और हाई फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। ये पूरा का पूरा जो है डिटेल है फ़ी स्ट्रक्चर, जो कि बहुत सारे पेरेंट्स हमको व्हाट्सएप के थ्रू, मैसेज के थ्रू, मेल के through, thanks for messaging, thanks for WhatsApping us, we are going to reveal each and every top schools the fee structure, the admission charges. इसके बाद जो बात निकल के आती है कि सर एडमिशन्स होता कब है इस विद्यालय में। अगर हम एडमिशन्स की बात करें तो हर एक साल ये विद्यालय अपना एडमिशन सीनियर क्लासेस के लिए भी नाइन क्लास तक निकालता है और जो एडमिशन्स है इसका वो नवंबर में आता है बच्चों। और हमारे प्यारे पेरेंट्स नवंबर में यानी मात्र एक महीना बचा हुआ है, that is the golden time. और बिहार के बहुत सारे प्यारे प्यारे बच्चे हमारे कोर्सेज में इनरोल हो रहे हैं। Thanks for enrolling, thanks for showing interest in our batches and we are going to help you at every respect. तो ये बात है, यहाँ पे नवंबर में एडमिशन इसके जो है वो निकल जाएंगी। अब बात आती है कि सर फैसिलिटी क्या है, नंबर ऑफ टीचर्स क्या है, उन, उनके बारे में कुछ बताने का प्रयास करें तो जी हाँ, हम ज़रूर बताएंगे टीचर्स। पहले हम बात कर लेते हैं कि इस विद्यालय का जो पास आउट का रिजल्ट का परसेंटेज है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, लगभग इक्कीस में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट रहा है क्लास टेंथ का। दो हज़ार बाईस में जो रिजल्ट रहा है बच्चों का वो भी हंड्रेड परसेंट रहा है और दो हज़ार तेईस में जो बच्चों का रिजल्ट रहा है नाइन्टी नाइन पॉइंट फोर परसेंट है। इस वाले में बहुत सारे विद्यालयों का रिजल्ट चेंज हुआ था, बट ऑन एन एवरेज अगर आप देखें विद्यालय का क्लास टेंथ का रिजल्ट पेरेंट्स तो 99% रिजल्ट ये विद्यालय देता है। क्लास ट्वेल्थ की बात की जाए तो उसमें भी हंड्रेड परसेंट, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी सेवन, तो ऑन एन एवरेज यहाँ पे भी देखा जाए तो ट्वेल्थ में नाइन्टी सेवन परसेंट रिजल्ट्स विद्यालय का रहा है। और हाईएस्ट जो गया है रिजल्ट दो हज़ार इक्कीस में 96 परसेंट एक बच्चे का नंबर आया था, वहाँ पे हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे दिया गया है। दो हज़ार बाईस में 97.2 परसेंट, दो हज़ार तेईस में 95.8 परसेंट। इन तथ्यों से हम ये चीज़ें निकाल के ले आते हैं कि पढ़ाई का स्तर वहाँ पे ठीक है, तभी बच्चों का रिजल्ट्स इस तरीके से आ रहा है।
इसके बाद जो आ, ये चीज़ें निकल के आती है कि सर वहाँ पे क्या क्या फैसिलिटीज़ है। फैसिलिटी की बात करें तो हर एक तरह की facility, good campus, teacher student ratio. अगर नंबर ऑफ टीचर्स की बात करें तो पीजीटी टीचर यानी जो टीचर्स क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ में पढ़ाते हैं उनकी संख्या भी यहाँ पे अच्छी खासी है। चूँकि अगर टीचर्स नहीं रहेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट किसी पे होता है वो टीचर्स पे कारभार होता है, वो तेईस है total number of the PGT teachers. Total number of the TGT teachers जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स, वो यहाँ पे एटी थर्टी वन यानी इकतीस है। और पीआरटी छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं क्लास वन से लेकर फाइव तक, उनकी संख्या यहाँ पे अट्ठारह है। तो टीचर्स की संख्या भी यहाँ पे ठीक ठाक है। उसके बाद जो पेरेंट्स हमेशा पूछना चाहते हैं हमारे वीडियो के माध्यम से, सर क्या वॉशरूम सही है? बहुत लोग टीचर्स का ये भी एक रहता है। तो नंबर ऑफ गर्ल्स टॉयलेट की अगर बात की जाए तो नंबर ऑफ गर्ल्स टॉयलेट्स यहाँ पर ऑन ट्वेल्व है जो कि डेटा में दिया गया है, और नंबर ऑफ बॉयज़ टॉयलेट जो यहाँ पे है उनकी संख्या यहाँ पे फोर्टीन यानी चौदह है। तो आप देख सकते हैं वेबसाइट में डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डाल देंगे, वहाँ पे जाके आप स्कूल्स को डिजिटली विजिट कर सकते हैं। Each and every micro details हम लोग दे ही रहे हैं। तैयारी हमारी चल रही है। बिहार के बहुत सारे प्यारे प्यारे बच्चे हमारे दो तीन बैचेस अभी चल रहे हैं, संत माइकल से स्पेशल, डीपीएस स्पेशल्स, नोटरडेम अकेडमीज, और उसके बाद पटना के जितने भी टॉप स्कूल हैं, टॉप फिफ्टी स्कूल्स हैं, सबकी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। अगर आप चाहते हैं कि आपके भी बच्चे का भविष्य सुनहरा हो, उनका भी नामांकन पटना के सबसे अच्छे विद्यालय में हो, तो देर किस बात की, हमारे दिए गए नंबर्स पे कॉल करके you be in our admission batch in the Patna top school 2025-26। चूँकि पढ़ेंगे बच्चे तभी तो बढ़ेंगे बच्चे। If you have any problem, you have if you have any type of the mistakes और confusion, please comment in our comment box में ज़रूर कमेंट करें। हमारा मकसद रहता है कि हर एक कमेंट का जवाब दिया जाए। तो हम आशा करेंगे हमारा ये प्रयास आप लोग को अच्छा लग रहा है और आपके प्यार और दुलार के लिए हम हमेशा अपेक्षित रहेंगे। तो मिलते हैं अपने एक और अच्छे वीडियो के साथ अच्छा संदेश लेकर। जय हिंद, जय भारत।
Seventeen eight जा one thirty six, seventy nine जा सेवेंटी नाइन जा one fifty three, seventy nine जा one seventy
Okay, table of 18.
Eighteen one जा eighteen, eighteen two जा thirty six, eighteen six जा fifty four, eighteen four जा seventy two, eighteen five जा ninety, eighteen six जा one hundred, eighteen seven जा twenty six, eighteen eight जा one forty four, eighteen nine जा one sixty two, eighteen ten जा।